नमस्कार इन फिल्मिस टू बॉलिवूड में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं बॉलिवूड के दबंग इस्टा सल्मान खान की अपकमिंग मुवी सेर खान से जोड़ी कुछ खास ख़बरों के बारे में दोस्तो फिल्म को लेगर के कुछ खास ख़बरे सामने आ रही हैं दोस्तों जैसा कि हम सब इचारते हैं कि इन दोनों शल्मान खान उनकी अपकर फिल्म दबंग 3 का प्रमोशन काफी जोरसुसे कर रहे हैं और दोस्तों बात की जब फिल्म के गाने और ट्रिलर के बारे में तो फिल्म का ट्रिलर रिलीज कर दिया गया है और गाने बात की जाया तो बॉलिवुड के दबंगी स्टार सलमान खान नजर आएंगे उनकी अपोजिट अबने 3 काउंसी नजर आएंगे इसका तो खुलासा अभी तक नहीं किया गया है वैसे दोस्तो आपकी और से सेर खान में काउंसी अबने 3 लीड रोल में होनी चाहिए दबंगी स्टार सलमान खान की अपोजिट इसके वारे में नेचे जरूर कमेंट करें आपको बता दे कि ये फिल्म साल 2022 में रिलीज की जा सकती है ऐसा अंदाजा है तो दोस्तो बात की जब फिल्म सेर खान के नई अपडेट के बारे में तो नई अपडेट ही है कि सलमान खान ने इस बात को खुलासा किया है कि इस फिल्म जो सेर खान है वो मेरी चार फिल्म के बाद आएगी जी हाँ दोस्तो सलमान खान ने इस बात को खुलासा किया है कि उनकी चार फिल्में आने वाले हैं चार फिल्में आने के बाद ही सेर खान फिल्म आएगी तो दोस्तों आप एक इतना excited फिल्म सेर खान के लिए नीचे comment section में जाएं और जरूर बताएं फिल्म के बारे में आपका क्या opinion है, अबने तरी के बारे में आपका क्या opinion है कि फिल्म सेर खान आ रही है तो दोस्तों बॉलिवूट से जुड़िये सी तमाम ख़बरे जानने के लिए वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों साथ जरूर सेर करें वाटसाफ फेस्विक पर और कमेंट करें अगर कुछ कहना चाहते हैं फिल्म सेर खान के बारे में धन्यवाद